दो मई को पश्चिम बंगाल चुनाव के नतीजे घोषित कर दिए गए। इन नतीजों में Mamta Banerjee और उनकी पार्टी Trinamool Congress को बड़ी भारी जीत मिली। Mamta Banerjee की पार्टी को दो सौ बयानवे में से 292 में से 213 सीटों पर जीत मिली, पर Mamta Banerjee खुद अपना सीट नहीं बचा पाई। Mamata Banerjee इलेक्शन कंटेस्ट कर रही थी नंदीग्राम की सीट से, जहां उनके सामने थे कभी उनके सलाहकार और साथी रहे शुभेंदु अधिकारी। शुभेंदु अधिकारी ने Mamta Banerjee को नंदीग्राम की सीट पर दी मात। अब ये है कि Mamta Banerjee ने 4 मई को मुख्यमंत्री की शपथ तो ले ली, पर Mamta Banerjee विधानसभा की सदस्य है नहीं। तो अब Mamta Banerjee पे क्या है संवैधानिक संकट, आज हम उसको जानने और समझने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 164 की, आर्टिकल 324 की और रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट की। देखते हैं कि Mamta Banerjee पर ये जो संवैधानिक संकट गहराया है, इसके कानूनी प्रावधान क्या-क्या हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि आर्टिकल 164 के क्लॉज 4 में क्या कहा गया है। आर्टिकल 164 का क्लॉज 4 के अनुसार यदि कोई मंत्री या मुख्यमंत्री बनने के बाद 6 महीने के अंदर विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य नहीं बन पाता है तो उसे त्यागपत्र देना पड़ेगा। आप सब जानते हैं कि पश्चिम बंगाल में विधान परिषद की व्यवस्था नहीं है, कई स्टेट्स में विधान परिषद की व्यवस्था है, जिसका, जिसका लिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख सकते हैं। परंतु पश्चिम बंगाल में विधान परिषद है नहीं। तो अंतिम ऑप्शन क्या है Mamta Banerjee के लिए? Mamta Banerjee के लिए अंतिम ऑप्शन ये है कि वो किसी न किसी विधानसभा क्षेत्र से चुनकर आएँ। इसके लिए Mamta Banerjee ने भवानीपुर के एमएलए से इस्तीफा दिलवा दिया है और वो अब सीट वैकेंट हो गई है। अब चुनाव आयोग की क्या भूमिका है, हम उसकी आज चर्चा करेंगे। इसमें चुनाव आयोग की भूमिका क्या है, आप सब जानते हैं। हमारे देश में चुनाव करवाने की जिम्मेदारी चुनाव आयोग पर है। कौन-कौन से चुनाव कराने की जिम्मेदारी चुनाव आयोग पर है? तो सांसदों का चुनाव, चाहे वो राज्यसभा हो या, अ, लोकसभा, दूसरा स्टेट लेजिस्लेचर का और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का और वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव चुनाव आयोग करवाता है। इसमें आर्टिकल 324 में ये कहा गया है कि निर्वाचनों के अधीक्षण, निदेशन और नियंत्रण निर्वाचन आयोग में निहित होगा। कहने से मतलब है कि article 324 of the constitution provides that the power of superintendence, जैसा मैंने कहा, अधीक्षण, direction and control of election to parliament, state legislature, the office of president of India and the office of vice president of India. ये सारे चुनाव करवाना चुनाव आयोग की जिम्मेदारी है। अब भवानीपुर से, जैसा मैंने आपको बताया कि वहाँ के एमएलए ने इस्तीफा दे दिया है, तो अब चुनाव आयोग पर है कि वो बाईपोल करवाए। अब इसके लिए कौन सा कानून है? तो इसके लिए कानून है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में section 151 capital A. Section 151 capital A ये कहता है कि यदि कोई सीट वैकेंट हो गया है, कोई कैजुअल वैकेंसी आ गई है, तो और तो चुनाव आयोग को 6 महीने के अंदर वहाँ पे बाईपोल करवाने हैं।
सीट वैकेंट हो गई है भवानीपुर की, तो जिस दिन से वो वैकेंसी हुई है उसके छः महीने के अंदर चुनाव आयोग को चुनाव करवाने हैं, ऐसा कहता है सेक्शन 151 कैपिटल ए। परंतु इसमें दो एक्सेप्शंस हैं। पहला एक्सेप्शन ये है कि यदि जो मुख्य चुनाव है, मतलब विधानसभा का पाँच साल का जो कार्यकाल होता है वो पूरा होने के करीब है और उसमें एक वर्ष बचा है, तो यदि जो मुख्य चुनाव है वो एक वर्ष के अंदर ही होने वाला है, उसकी अवधि एक वर्ष के अंदर है, तो चुनाव आयोग बाध्य नहीं है कि वहाँ चुनाव कराए। दूसरा एक्सेप्शन है कि यदि चुनाव आयोग को यह प्रतीत होता है कि अभी माकूल समय नहीं है, अभी ऐसी व्यवस्था नहीं है, ऐसा समय नहीं है कि वहाँ चुनाव करवाए जा सके, माहौल ख़राब है या ऐसा कोई भी कारण हो सकता है, तो भी चुनाव आयोग चुनाव वहाँ करवाने के लिए बाध्य नहीं है। हमने देखा कि पिछले दिनों उत्तराखंड के मुख्यमंत्री Tirath Singh Rawat ने इस्तीफा दे दिया। Tirath Singh Rawat भी जैसे Mamta Banerjee हैं, किसी विधानसभा के सदस्य नहीं थे, ना विधान परिषद के सदस्य थे, तो उनको छः महीने चार महीने उनके पूरे हो गए थे और जो उत्तराखंड में जो चुनाव होने वाला है उसकी अवधि एक साल से कम की बची है। मतलब विधानसभा का जो कार्यकाल है उत्तराखंड का वो चार साल हो गए हैं, तो पाँच साल के बाद तो चुनाव होने होने हैं, तो वो एक साल का अवधि से कम का समय बचा है, इसलिए Tirath Singh Rawat को जाना पड़ा। चुनाव आयोग ने वहाँ पे चुनाव नहीं करवाए हैं। दूसरा हम देखते हैं कि 2002 के गुजरात दंगों के बाद वहाँ के तब के मुख्यमंत्री नरेंद्र भाई मोदी ने इस्तीफा दे दिया था। इस्तीफा देकर नैतिक आधार पर उन्होंने इस्तीफा दे दिया और वो चुनाव में जाना चाहते थे, पर तब के वहाँ के हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त रहे माइकल लिंगदोह, उन्होंने वहाँ चुनाव करवाने से इनकार कर दिया था। हवाला ये दिया था कि अभी-अभी यहाँ दंगे हुए हैं और यहाँ पे शांति व्यवस्था अभी पूरी तरह से व्याप्त नहीं है, ऐसे में फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाना उचित नहीं होगा, फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना संभव नहीं होगा। बाद में इसी को लेके सुप्रीम कोर्ट भी गया था मामला, उनसे सुप्रीम कोर्ट से पूछा गया था कि यहाँ तो दो प्रोविज़न आपस में टकरा रहे हैं संविधान के, एक आपका 164(4 और 324 और दूसरा ये 151 कैपिटल ए, ये सारे एक साथ टकरा रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि चुनाव पाँच साल के लिए होते हैं और ये ज़रूरी है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। तो ऐसे में अगर चुनाव आयोग ये कहता है कि वहाँ पे ऐसी व्यवस्था नहीं है, ऐसी ऐसी संभावना है कि वहाँ पे फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं हो पाएंगे, तो ये सही है। Mamta Banerjee का केस डिफरेंट कैसे है? Tirath Singh Rawat और Mamta Banerjee का केस डिफरेंट है। Tirath Singh Rawat के का जो विधानसभा है, जो उत्तराखंड की विधानसभा है, उसका कार्यकाल चार वर्ष से अधिक हो चुका है और एक साल के अंदर चुनाव होने हैं। तो पहले एक्सेप्शन का के अनुसार वहाँ पे तो उन चुनाव नहीं करवाए जा सकते थे और चुनाव आयोग ने नहीं करवाया। Mamta Banerjee के साथ ये कंडीशन नहीं है, लेकिन जो दूसरी कंडीशन है जो माइकल लिंगदोह ने अपना स्टेटमेंट दिया था, अपना स्टैंड दिया था कि व्यवस्था अभी वहाँ पे हालात ऐसे नहीं हैं कि चुनाव करवाए जा सकें। ये आ सकता है क्योंकि जिस तरह से एनएचआरसी ने कलकत्ता हाई कोर्ट में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की है और पश्चिम बंगाल में जो व्यापक तौर पर चुनाव के बाद हिंसा हुई है, ऐसे में ये बहुत संभव है कि चुनाव आयोग इनकार कर दे वहाँ चुनाव करवाने से। ऐसे में तीन नवंबर तक Mamta Banerjee मुख्यमंत्री बनी रह सकती हैं और उसके बाद उन्हें देना पड़ेगा इस्तीफा, और अगर वो इस्तीफा नहीं देती हैं तो राज्यपाल उनको कर देंगे निलंबित। तो अब चुनाव आयोग के पाले में गेंद है, चुनाव आयोग यह तय करेगा कि उसे चुनाव करवाने हैं तीन नवंबर से पहले या नहीं। अगर चुनाव आयोग चुनाव नहीं करवाता है तो Mamta Banerjee को देना पड़ेगा इस्तीफा, और Mamta Banerjee यदि इस्तीफा नहीं देती हैं तो राज्यपाल उन्हें कर देंगे निलंबित, क्योंकि ये स्टैट्यूटरी प्रोविजन है, छः महीने के अंदर आपको जीत के आना ही पड़ेगा। आशा करता हूं कि आज के जो संवैधानिक प्रावधान थे और कानूनी प्रावधान थे रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, वो आपको ठीक से समझ में आ गया होगा। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ। Thank you very much.